हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए वो रेसिपी लेके आई हूँ जब आपका मन करता है कि ज़्यादा कुछ ना करे लेकिन बढ़िया सा नाश्ता बन करके तैयार हो जाए, बढ़िया सा sandwich बन करके तैयार हो जाए। तो वही रेसिपी मैंने ट्राई किया और मेरे घर वालों को और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पर आपको ले लेना है Paneer और अब इसे हाथों से अच्छी तरह से स्क्रम्बल कर दीजिए। तो सारा Paneer जो है यहाँ पर करीबन मैंने 200 ग्राम Paneer लिया है और इसे आप हाथों से अच्छी तरह से स्क्रम्बल कर दीजिए। जब स्क्रम्बल हो जाए उसके बाद हम इसे तड़का मार लेंगे। तो तड़का में भी बहुत ही कम चीज़ें जाएंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कढ़ाई में तेल डाल करके गरम कर लेना है। जैसे ही आपका तेल गरम हो जाता है उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे Chopped onions. इसे थोड़ा चला लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर डालेंगे ginger garlic paste. Ginger garlic paste डालने के बाद इसको आपको अनियन के साथ ही सौते करते हुए आपको इसे पकाना है ताकि इसका जो कच्चापन है, जो रॉ स्मेल है, वो चला जाए। उसके बाद आप देखेंगे कि धीरे-धीरे आपका जो अनियन है वो ट्रांसलूसेंट हो रहा है, हल्का पिंकिश हो रहा है। इस स्टेज में हम यहाँ पर डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पर टमाटर को अच्छी तरह से चॉप कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर आप टमाटर डाल दीजिए। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसे हम गला लेंगे जब तक कि ये अच्छी तरह से गल नहीं जाता। तो इसके लिए आप ढक्कन ढाकिए और इसे ढक्कन ढकने के बाद अच्छी तरह से गलने दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर जो आपका टमाटर है वो अच्छी तरह से गल चुका है। जैसे ही आपका टमाटर गल गया है उसके बाद यहाँ पर जो Paneer है जो आपने ऑलरेडी स्क्रम्बल करके रखा है वो आप इसमें सारा का सारा डाल दीजिए। अब इसे अच्छी तरह से मसालों के साथ मिक्स करते हुए थोड़ा सा हम पका लेंगे। तो इसे यहाँ पर ज़्यादा नहीं पकाना है। जब आप मसालों के साथ इसे मिक्स कर लें उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे एक ही मसाला, वो है पेरी पेरी। तो पेरी पेरी का जो प्रिपरेशन है मैंने ऑलरेडी अपनी एक वीडियो में बताया हुआ है, मैं यहाँ पर ऊपर लिंक दे दूँगी, आप वहाँ पर जाके क्लिक करके देख सकते हैं कि peri peri masala किस तरह से बनाया जाता है। और बहुत ही थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है क्योंकि peri peri masala में ऑलरेडी नमक एडेड है, तो आप ध्यान से इसमें नमक डालिएगा। उसके बाद बस क्या है, मसालों को आपको Paneer के साथ मिक्स करना है और उसके बाद आपको गैस ऑफ कर देना है। इसे आपको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है ताकि इसका जो जूसीनेस है वो बरकरार रहे। तो अब हम इसे sandwich में असेंबल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है sandwich spread Thousand island. तो ये रेडीमेड मिलता है, आप इसे मार्केट से ख़रीद के रख सकते हैं, ये कोई मेयो नहीं है। तो इसे हम अब ब्रेड में स्प्रेड कर लेते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से लगाया, दोनों ही स्लाइसेस पे हम लगाएंगे इसे।
तो यहाँ sandwich spread लगाने के बाद आपको ये जो आपने रेडी करके रखा है Paneer स्टफिंग, ये बीच में हम इसे डाल देते हैं। तो इस तरह से डालने के बाद फिर हम इसे क्लोज़ कर देंगे। क्लोज़ करने के बाद फ्रेंड इसे हम थोड़ा प्रेस कर देते हैं ताकि ये थोड़ा चिपक सा जाए और उसके बाद हम इसे तवे पे सेक लेंगे, वो भी क्रिस्पी होते तक। तो यहाँ पर मैंने तवा चढ़ा दिया है और यहाँ पर आप थोड़ा सा घी या बटर लेंगे। मैं यहाँ पर घी ले रही हूँ और आपको अपना जो ब्रेड है वो सेक लेना है। सेकते टाइम ऊपर से अगर आप प्रेस कर दे तो बहुत ही बढ़िया है। इससे क्या होगा, जो भी स्टफिंग है अंदर वो ब्रेड के साथ अच्छी तरह से चिपक जाएगी और खाते टाइम और सर्व करते टाइम बाहर नहीं निकलेगी। तो इसी तरह से प्रेस करते हुए इसे पका लीजिए और उसके बाद जब नीचे का हिस्सा अच्छी तरह से पक जाए, दो मिनट बाद आप इसे टर्न करके दूसरे साइड को भी आप सेक लीजिए। तो यहाँ पर मैं अगेन यहाँ पर थोड़ा सा घी अप्लाई कर रही हूँ और उसके बाद मैं इसे टर्न कर लूँगी। तो यहाँ वापस से प्रेस करते हुए इसे थोड़ी देर और सेक लीजिए। थोड़ी देर बाद आप नोटिस करेंगे कि हमारा जो sandwich है वो काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। आप साउंड से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुका है फ्रॉम बोथ the ends. तो अब ये रेडी है सर्व करने के लिए। सो फ्रेंड्स, बहुत ही इजी रेसिपी है। जब आप बनाएंगे तो आप फाइंड आउट करेंगे कि कितनी टेस्टी बन करके ये तैयार हुई है और फटाफट से बन जाती है। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये ईजी सी, लेज़ी सी डिलीशियस sandwich की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसे बना पाए और साथ ही साथ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपके घर वालों ने इसे कितना पसंद किया। तो इसी तरह ही आसान और डिलीशियस रेसिपीज़ के लिए फॉलो करें Tasty Bites by Preeti को। और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.